हेलो प्रेंट्र वन्स अगेल वेलकम बैक इन माई यूटूब चैनल के एस बाइलोजी टेग टूड़े वी आर गोईन टू टाक अबाउट प्लेसेंटा ओके तो आए देखते हैं प्लेसेंटा क्या होता है तो जो प्लेसेंटा है प्लेसेंटा को हम हिंदी में अपरा कहते है अपरा होता क्या है इसको देखा जाए अपरा वसन नचना होता है जिसके द्वारा जो जरायूज अस्तंदारियों का विकास सिल जो गर्भ होता है अपना पोसं मात गर्भास ही रुधिर से प्राप्त करता है उसे ही हम प्लेसेंटा करते हैं आए इसको बिश्तार से जाना क्या बताया गया अपरा प्लेसेंटा वसन नजना है जिसके द्वारा जो जरायुज अस्तनधारियों का बिकास सिल गर्व या भुरुड अपना पोशन मात्रिक गर्वासे रुधि से प्राप्त करता है या भुरुड बाकला की प्रकृति उसी को हम क्या बोलते हैं प्लेसेंटा को कई प्रकार से विभायत किया गया है उसके प्राकृतिक उद्गम के अधार पर अपरा पीतक कोस जैसे जो मेटा थीरिया या मार्सूप पीयल्स होते हैं या कोरे अन्ट लोइक तथा जरायुज प्रकार के होते हैं तो आईए हम लोग बात कर लेते हैं अप अपरा क्या होते हैं वह सनचना जिसके द्वारा जरायुज अस्तंदारियों का विकास सील भूड या गर्व अपना पोसंड मात्रिगर्भास से रुधिस से प्राप्त करता है उसे हम अपरा प्लेसेंटा कहते हैं और इसका अगर टाइप देखा जाए तो इसमें आपका प प्रकार का पाय जाता है तो पीसक कोस अपरा जो है याक साग प्लेसेंटगों अपरा पीतक कोस से बना होता है जो गुरियन-ट्व अपरा इसमें क्या होता है इसमें यूरीथियन प्राणी ही होते हैं उनमें इस प्रका का कोरी एंड रेंटोइक अपरा पाया जाता है तीसरा क्या है जरायू जपरा इसमें अपरा कोरियान जिल्ली से क्या होता है बना हुआ होता है जैसे जो मनुस्य है यूमन है यूमन में जरायू अपरा कोरियानिक प्लेसे परजिशन प्राप्त होते हैं अपरा उप्राज नोकिशन थारन कर ने और हम्हां टा तो सुझन पराप्त होता है अपर व्लदिय्हा जाता है ब्लू को बिस्रण दर्म करता है और बीतना तेले यत्योट्र्द्धियंता्य भिषण है सायक होता है नोटेट पॉइंट तीसरक है अपना चैनात्मक और रोधक सेलेक्टिव बैरियर के भाती कारे करता है और यह माता के रुधिर से लाबदायक जो भी इसेंसियल एलिमेंट्स होते हैं उनको भूड के रुधिर में प्रवेश करने देता है किन्तु जो हानिकारक प स्था बना रखने और सिसू के जन में सहायक होता है तो इस प्रकार से हम लोगों ने आज पढ़ा प्लेसेंटा प्लेसेंटा के बारे में हम लोगों ने आज जाना आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं आप से नेश वीडियो में तब तक के लिए धन्यव झाल